वाटर इवैक्यूएशन दोस्तों काफ़ी अच्छा होता है इस टायर का। इसके अलावा
जो वारंटी क्लेम भी देखने को मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात इसमें देखने को मिलती है। तो फटाफट जो लोग सिटी में राइड करते हैं, ठीक है, सिटी सिटी में राइड करते हैं दोस्तों, उन लोगों के लिए टायर बेस्ट होने वाला है, क्योंकि इसका हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एफ के। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों से बात करने वाले हम scooter Tyre के बारे में है। दोस्तों हमारा एक्टिवा आती है, TVS का जुपिटर स्कूटर आता है, जितने भी टू व्हीलर स्कूटर आते हैं दोस्तों उनके टायर के बारे में आप लोगों से बात करेंगे। और हमारे पास जो है यहाँ पर TVS का टायर मिल जाएगा आपको, MRF का मिल जाएगा और CEAT का मिल जाएगा। तो सारी कंपनी का जो है कंपेरिजन करके बताएंगे और आपको जो है बेस्ट टायर प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों इसके लिए हमने जो है यहाँ पर पाँच पॉइंट की एक लिस्ट बनाई है, जिस पॉइंट के हिसाब से ही आपको जो है टायर प्रोवाइड कराएंगे Best Tyre, ठीक है। तो आप देख सकते हैं आपको जो है पाँच दिख रही होंगी लिस्ट। तो इसमें आप देख सकते हैं पहला हमारा जो है परफॉर्मेंस, कैसी परफॉर्मेंस आपको मिलती है, ठीक है, वारंटी क्लेम है या नहीं है, होलसेल प्राइस और रिटेल प्राइस बताएंगे। तो दोस्तों पूरी चीज़ें आपको डिटेल से बताएंगे, तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर परिवार चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो हम जो आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और आपको जो है फुल डिटेल से इन टायर के बारे में बताते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं उन लोगों के लिए जिनका जो बजट है एक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये के रेंज के अंदर है और उनको अपने स्कूटर के लिए एक Best Tyre चाहिए। तो, तो, तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस वाले टायर की, जो कि आता है दोस्तों हमारे पास मिनी गोल्ड कंपनी की तरफ से और काफ़ी बढ़िया और बेहतरीन टायर है ये। तो इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। यहाँ पर बात करते हैं साइज़ की। तो यहाँ पर हमारे पास जो है दो तरह की साइज़ आपको देखने को मिल जाती है, सौ नब्बे दस जो कि एक्टिवा में लगती है और नब्बे नब्बे बारह जो कि हमारे TVS Jupiter आता है उसमें लगती है। तो दो तरह की साइज़ आपको हमारे पास यहाँ पर देखने को जो है मिल जाती है। बाकी दोस्तों बात करते हैं डिज़ाइन की। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें जो है ब्लॉकिंग वाले डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप चाहे तो दोस्तों इसे जो है सिटी यूज़ के लिए जो है यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसे जो है ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं। दोनों जगह पर काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको निकाल कर देने वाला है। बाकी दोस्तों बात करें ब्रेकिंग की, कैसी ब्रेकिंग आपको देखने को मिलेगी, तो ब्रेकिंग दोस्तों काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगी और जो ग्रिप है वो भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है इस टायर से। तो दोस्तों परफॉर्मेंस से आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाली है। बाकी दोस्तों बात करें वेरिएंट की, दोस्तों इसमें आपको दो तरह के वेरिएंट देखने को मिलते हैं, ट्यूबलेस एंड ट्यूब टायर, ठीक है। हमारे पास जो वेरिएंट है वो है ट्यूब टायर वेरिएंट। बाकी दोस्तों बात करें कि इसकी कैसी क्वालिटी आपको देखने को मिले, दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी आपको देखने को मिलती है इसकी प्राइस के हिसाब से। तो नो डाउट कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलने वाली है, ठीक है। बाकी दोस्तों बात करते हैं इसकी प्राइस की। दोस्तों इसकी जो प्राइस है एक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये में आपको जो है ट्यूब टायर देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगर आप चाहे तो दोस्तों इसको आगे भी यूज़ कर सकते हैं और आप चाहे तो इसे जो है पीछे भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि साइज़ दोनों दोनों टायर में जो है सेम आती है। तो दोस्तों बात करते हैं आप लोगों से नेक्स्ट टायर की। दोस्तों ये जो टायर ही आता है CEAT कंपनी की तरफ से, और दोस्तों आपका जो बजट है मीडियम बजट है और आपको एक Best Tyre चाहिए CEAT का, तो आप इस टायर को जो है ले सकते हैं। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको ये टायर देने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके डिज़ाइन की, कैसे डिज़ाइन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ब्लॉकिंग वाले डिज़ाइन यहाँ पर देखने को मिलती है, जिससे कि आप जिससे सिटी यूज़ भी कर सकते हैं और आप चाहे तो इससे ऑफ रोड भी कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको दोनों जगह पर निकाल कर ये टायर जो है देने वाला है।
बाकी दोस्तों बात करें ग्रिप की, दोस्तों इसमें आपको जो है स्मूथ और जो है दोस्तों सॉफ्ट रबड़ देखने को मिलता है, जिससे कि दोस्तों इसकी जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी बढ़िया आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अगर आप जो है बरसात के टाइम भी इस टायर को यूज़ करते हो तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको टायर देने वाला है, ठीक है। तो परफॉर्मेंस दोस्तों कोई भी दिक्कत नो डाउट देखने को नहीं मिलेगी आप लोगों को, ठीक है। बाकी दोस्तों बात करते हैं कि किस किस वेरिएंट में आपको टायर देखने को मिलता है। दोस्तों आपको यहाँ पर दो तरह के वेरिएंट में टायर देखने को मिल जाता है। पहला है दोस्तों ट्यूबलेस एंड दोस्तों ट्यूब टायर, तो दोनों तरह के वेरिएंट में आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों बात करें साइज़ की, दोस्तों इसमें आपको दो तरह की साइज़ देखने को मिलती है, सौ नब्बे दस जो कि हमारे एक्टिवा में लगती है और नब्बे नब्बे बारह जो कि हमारे जो टी वी एस का जुपिटर आता है उसमें लगती है। तो दोनों तरह की साइज़ आपको देखने को मिल जाती है, दोनों तरह के वेरिएंट आपको टायर में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों बात करें टायर की क्वालिटी कैसी आपको देखने को मिलती है, दोस्तों इसकी टायर की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सॉफ्ट रबड़ यहाँ पर इन्होंने यूज किया हुआ है। तो टायर जो है नो डाउट कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगर आप बाइक को जो है स्कूटी को दोस्तों अगर आप चलाते हो नॉर्मल यूज़ में तो कोई आपको दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों बात करें इसकी प्राइस की, दोस्तों इसकी जो प्राइस है बारह सौ रुपये में आपको टायर देखने को मिलता है। तो दोस्तों बात करते हैं आप लोगों से नेक्स्ट टायर की। दोस्तों ये जो टायर है ये भी CEAT कंपनी की तरफ से आता है और दोस्तों आप चाहें तो दोस्तों दोनों टायरों को जो है आगे पीछे लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों साइज़ जो है दोनों जगह पर सेम आती है। पर दोस्तों अगर आप इस टायर को लगाएंगे आगे की तरफ तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और दोस्तों CEAT माइलेज को अगर आप पीछे लगाते हैं तो उससे जो है काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों इस वाले टायर के बारे में बात करते हैं आप लोगों से। दोस्तों ये जो टायर ये आता है CEAT जूम थ्री एक्स के नाम से, काफ़ी बढ़िया टायर है। अगर आप इसे फ्रंट में लगाते हो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो है वाटर इवैक्यूएशन दोस्तों काफ़ी अच्छा होता है इस टायर का। इसके अलावा दोस्तों आपका जो है इससे जो है कॉर्नरिंग दोस्तों जो घूमने का जो हैंडलिंग होती है दोस्तों वो काफ़ी बढ़िया आपको इस टायर में जो है देखने को मिलती है। तो अगर आप इसे आगे लगाते हो तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको टायर दे देने वाला है, ठीक है। बाकी दोस्तों बात करें तो सेम साइज़ आपको देखने को मिल जाती है इसमें सौ नब्बे दस की, क्योंकि दोस्तों टायर साइज़ सेम आती है आगे और पीछे, तो आप जो है इसे चाहे तो आगे भी लगा सकते हैं और पीछे भी लगा सकते हैं। पर दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है इस टायर को आगे लगाएँ, क्योंकि काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देता है और कॉर्नरिंग जो है हैंडलिंग की जो काफ़ी अच्छी होती है इस टायर से, तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देगा आपको आगे की तरफ ये टायर। बाकी दोस्तों बात करें क्वालिटी कैसी आपको देखने को मिले, दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है, सॉफ्ट रबड़ यहाँ पर इन्होंने यूज़ किया हुआ है। दोस्तों इसकी जो ब्रेकिंग है वो भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। नो डाउट काफ़ी बढ़िया टायर आपको देखने को मिलता है। साढ़े ग्यारह सौ से दोस्तों इसकी प्राइस स्टार्ट होती है साढ़े ग्यारह सौ बारह सौ रुपये की, इसी इस रेंज में आपको टायर जो है देखने को मिल जाता है।
तो दोस्तों अब बात करते हैं आप लोगों से TVS टायर की। दोस्तों जो लोग TVS के टायर पसंद करते हैं तो उन लोगों के लिए टायर लेके आया हूँ मैं, और इसमें आपको जो है वारंटी क्लेम भी देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी बात इसमें देखने को मिलती है। तो फटाफट से शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस वाले टायर की, जो कि हमारे पास यहाँ पर है TVS का ड्रैगन। दोस्तों काफ़ी बढ़िया आप लोगों को टायर देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें दोस्तों जो डिज़ाइन देखने को मिलती है दोस्तों काफ़ी बढ़िया आप लोगों को डिज़ाइन देखने को मिलती है। इसमें आपको एक ब्लॉक वाले डिज़ाइन देखने को मिलता है, जिससे ग्रिप जो है काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो मेरे को जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छी लगी इस टायर की, ठीक है। दोस्तों अगर आप इस टायर को जो है ऑफ रोड में चलाते हो या फिर बरसात के टाइम पर चलाते हो तो काफ़ी बढ़िया आपको ग्रिप देने वाला है, ठीक है। जल्दी से टायर जो है स्लिप नहीं होता है। इसके बाद दोस्तों इसमें जो साइज़ देखने को मिलती है वो मिलती है आपको तीन पचास दस की। तो आप जो है इसे एक्टिवा में लगा सकते हैं और अपनी माइस्ट्रो में भी आप लगा सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको दो तरह के वेरिएंट देखने को मिलते हैं। पहला है हमारा ट्यूबलेस प्लस ट्यूब टायर, तो आपकी जैसी मर्जी हो आप टायर को ले सकते हैं। ट्यूबलेस टायर तो ट्यूबलेस और ट्यूब टायर ज़्यादा ट्यूब टायर भी आपको जो है मिल जाते हैं, ठीक है। दोस्तों रबड़ क्वालिटी की बात करें तो रबड़ क्वालिटी इसमें काफ़ी बढ़िया आप लोगों को देखने को मिलती है। मैंने खुद इस टायर को यूज़ किया है तो मैं कहता हूँ कि यार काफ़ी बढ़िया आपको रबड़ क्वालिटी इसमें देखने को मिल जाती है, ठीक है। दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है इस टायर के अंदर, जैसे कि दोस्तों टायर जो है फट जाता है, अगर आपने नया टायर लिया है और आपको एक या दो महीने हुए नया टायर लिया है आपने और वो फट जाता है दोस्तों, या फिर छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम आती है मैन्युफैक्चर, तो आप जो है इस टायर को जो है रिप्लेस करा सकते हो। दोस्तों रिप्लेसमेंट जो होता है दोस्तों वो होता है प्रो डाटा बेस के ऊपर। दोस्तों अगर आपको पता नहीं है प्रो डाटा बेस क्या होता है तो आप जो है मुझे बता सकते हैं। इसके ऊपर जो है मैं एक वीडियो बनाकर आप लोगों को बता दूंगा कि प्रो डाटा बेस होता क्या है और एक टायर की जो वारंटी है उससे किस प्रकार से क्लेम किया जाता है, तो आप मुझे बता सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं किन लोगों को टायर परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों मैंने बताया कि जो लोग काफ़ी ज़्यादा ऑफ रोड करते हैं तो उन लोगों के लिए टायर जो है दोस्तों काफ़ी बढ़िया होने वाला है, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आप सिटी में भी राइड करते हैं तो आप जो है इस टायर को परचेज कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। बाकी दोस्तों जो लोग एक सिटी सिटी में राइड करना चाहते हैं और उनको एक TVS का टायर चाहिए तो उसके लिए भी हमारे पास जो है एक Best Tyre है, तो आगे जो है उस के बारे में बताएंगे वीडियो में आप लोगों को।
तो दोस्तों बात करते हैं आप लोगों से नेक्स्ट टायर की। दोस्तों ये जो टायर आता है TVS कंपनी की तरफ से और ये जो है फ्रंट के लिए है मोस्ट ऑफली टायर। दोस्तों ये टायर जो है फ्रंट के लिए बनाया गया है, आप चाहे तो इसे पीछे भी लगा सकते हैं, पर फ्रंट में लगाएंगे तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देगा, ठीक है। दोस्तों ये जो है जेपर डिज़ाइन में आता है, कट वाले डिज़ाइन आप देख सकते हैं, जेपर डिज़ाइन में टायर आपको देखने को मिलता है। और इसकी जो क्वालिटी है दोस्तों ठीक ठाक सी क्वालिटी देखने को मिलती है, क्योंकि दोस्तों ये टायर जो है आगे की तरफ लगता है तो नॉर्मल सी ठीक ठाक सी क्वालिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। आप चाहे तो इसे पीछे भी लगा सकते हैं, पर आप जो है मेरे रिकमेंड है दोस्तों इस टायर को आगे लगाएं, क्योंकि ये जो है आगे के लिए ही मेरे हिसाब से बेस्ट रहेगा, ठीक है। बाकी दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है नॉर्मल डिसेंट सी ठीक ठाक सी आपको देखने को मिलती है। और दो तरह के वेरिएंट में देखने को मिलता है, ट्यूबलेस एंड ट्यूब टायर। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है इस टायर को लगा सकते हैं। साइज़ आप देख सकते हैं सौ नब्बे दस की साइज़ आपको देखने को मिलती है इसके अंदर, ठीक है। और नब्बे नब्बे बारह की साइज़ भी आपको देखने को मिल जाती है। तो दो तरह की साइज़ आपको इस टायर में जो है देखने को मिल जाएगी।
टायर की ओर शुरुआत करते हैं MRF कंपनी से। दोस्तों ये जो टायर है ये है MRF का नाइलो ग्रिप जेपर, ठीक है। और काफ़ी बढ़िया आप लोगों को टायर देखने को मिलता है, कि जेपर डिज़ाइन में देखने को मिलता है, कि कट वाले डिज़ाइन होते हैं दोस्तों, उस तरीके का टायर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। दोस्तों ये टायर है एक रोटेशनल टायर है, अगर आप इसे रोटेशन के हिसाब से लगाते हो तो काफ़ी बढ़िया आपको परफॉर्मेंस देता है और एक अच्छा माइलेज जो है निकाल कर देता है, क्योंकि दोस्तों इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी अच्छा है, इसलिए जो आपको माइलेज काफ़ी बढ़िया इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। दोस्तों ये आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलता है, ट्यूबलेस एंड ट्यूब टायर। आपकी जैसी मर्जी हो आप उस टायर को लगवा सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं किन किन गाड़ियों में लगता है, तो दोस्तों ये एक्टिवा में लग जाएगा आपके, ठीक है। अगर आपके पास एक्टिवा तो एक्टिवा में लगवा सकते हैं, या फिर आपका जो है हीरो की जो माइस्ट्रो आती है दोस्तों उसमें भी टायर लग जाता है। दोस्तों इसकी जो साइज़ है वो है नब्बे सौ दस, ठीक है। और दोस्तों ये जो टायर है काफ़ी बढ़िया आप लोगों को टायर देखने को मिलता है। टायर से आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलने वाली है। रबड़ क्वालिटी इसमें काफ़ी बढ़िया आप लोगों को देखने को मिल जाती है, तो रबड़ क्वालिटी से आपको कोई दिक्कत इसमें देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों बात करते हैं कि किन लोगों के लिए टायर जो है बेस्ट होने वाला ही है, ठीक है। तो दोस्तों जो लोग सिटी में राइड करते हैं, ठीक है, सिटी सिटी में राइड करते हैं दोस्तों, उन लोगों के लिए टायर बेस्ट होने वाला है, क्योंकि इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो काफ़ी अच्छा है और एक अच्छी खासी माइलेज आपको देता है, ठीक है। और एक अच्छी खासी स्पीड भी आप इससे टायर से जो है कवर कर सकते हो। तो दोस्तों उन लोगों के लिए बेस्ट होने वाला है जो सिटी में राइड करते हैं, ठीक है। अगर आप इससे ऑफ रोड करते हो तो ऑफ रोड में जो है अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको ये टायर नहीं देता है, ठीक है। ऑफ रोड के लिए हमने जो एक नेक्स्ट दूसरा टायर बताया है जो आपको आगे की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट टायर की, जो कि हमारे पास यहाँ पर है MRF का नाइलोग्रिफ एफ ई दोस्तों, ठीक है। दोस्तों ये जो टायर है उन लोगों के लिए है जो कि एक ऑफ रोड में राइडिंग करते हैं, ऑफ रोड यानी कच्चे रास्तों में चलते हैं, उबड़ खाबड़ रास्तों में चलते हैं, तो उन लोगों के लिए टायर काफ़ी बढ़िया होने वाला है, ठीक है। दोस्तों ये टायर भी जो एक रोटेशनल टायर देखने को मिलता है आप लोगों को, ठीक है, और काफ़ी बढ़िया आपको परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि दोस्तों इसमें जो ब्लॉक बने हुए हैं डिज़ाइन के वो काफ़ी बढ़िया हैं, एक अच्छी खासी ग्रिप आपको जो है देते ही हैं। तो ऑफ रोड में अगर आप चलते हो तो काफ़ी बढ़िया आपको टायर देखने को मिलता है, एक अच्छी खासी परफॉर्मेंस इस टायर से आपको देखने को मिलती है। दोस्तों ये जो है आपको दो तरह के वेरिएंट में देखने को मिलता है, ट्यूबलेस प्लस ट्यूब टायर। तो आपका जैसी बाइक हो दोस्तों उसके हिसाब से आप जो है इस टायर को लगवा सकते हो। तो दोस्तों बात करते हैं टायर साइज़ की। दोस्तों इसकी जो साइज़ है वो है नब्बे सौ दस, ठीक है, जो हमारे लगता है एक्टिवा में और माइस्ट्रो में, ठीक है। आपके हिसाब से जो है आपको ठीक लगे उसमें आप लगवा सकते हो। आप चाहे तो इस वाले टायर को जो पीछे लगवा सकते हो और वो वाले टायर को जो आप आगे लगवा सकते हो। दोनों टायर जो मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है, दोनों टायर काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिलते हैं, तो कोई दिक्कत आप।